Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of News Simplified. तो आज के video में हम बात करने वाले हैं Battery Waste Management Rule 2022 के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं ये रूल आखिर न्यूज़ में क्यों है। देखिए, Recently हुआ क्या है कि Ministry of Environment Forest and Climate Change ने Battery Waste Management Rule 2022 को पब्लिश कर दिया है। तो इस video में हम इस रूल से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट या कॉन्सेप्ट हैं जो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं उन्हें डिस्कस करेंगे, समझेंगे आखिर नया रूल पुराने रूल से कैसे अलग है और क्या क्या नए की प्रोविजंस बताए गए हैं इस रूल में और इस रूल के क्या क्या सिग्निफिकेंस होने वाले हैं, इन सारी बातों को इस video में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जरा रूल के विषय में समझते हैं। देखिए, रूल की अगर हम बात करें तो ऑलरेडी हमारे पास पहले से रूल चला आ रहा था, ऐसा नहीं कि कोई रूल नहीं थी। ये रूल थी हमारी Battery Management and Handling Rule 2001। ये 2001 के रूल में ही कुछ कमियां थीं, जो भी मिसिंग रूट टर्म वगैरह थे, क्योंकि सिनेरियो चेंज हो रहा है। 2001 में अलग सिनेरियो था और हम 2022 की बात कर रहे हैं। आज इलेक्ट्रिक व्हीकल का ज़माना बढ़ता चला जा रहा है तो बैटरीज की डिमांड बढ़ती चली जा रही है। तो ऐसे में जो लूप होल्स वगैरह थे 2001 के रूल में, उसे दूर करने के लिए नया मैनेजमेंट रूल 2022 का इंट्रोड्यूस किया गया है। ये इंश्योर क्या करेगा, मेन एम देखिए है इसका क्या है कि जितना भी Environmentally Sound Management है बैटरी से रिलेटेड, उसे इंट्रोड्यूस करना, उसे इम्प्लीमेंट करना, ताकि जो वेस्ट Batteries वगैरह हैं उसे अधिक से अधिक यूज किया जा सके। ये ना हो कि जितने भी Batteries बनती चले जाएं, रॉ मटेरियल बाहर से इंपोर्ट करते चले जाएं और वो वेस्ट होते चले जाएं। तो इनका यूज होना भी ज़रूरी है, इसलिए ये बैटरी मैनेजमेंट रूल लाया गया है। और इसमें कुछ नई Batteries को भी शामिल की गई है। जो जितने भी ऑल टाइप ऑफ Batteries हैं उसमें सारे तो सारे शामिल हैं ही, जैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल की Batteries हो गई, Portable Batteries वगैरह हो गई। देखिए, Portable Batteries का ज़माना चल थोड़ा चेंज हो गया है। पहले क्या होता था कि हम टॉर्च वगैरह यूज करते थे, रेडियो वगैरह यूज करते थे, तो हमें Portable Batteries की ज़रूरत होती थी। बट करंट सिनेरियो में क्या देखेंगे आप, रेयरली ही आपको इस तरह की Batteries की ज़रूरत पड़ती है। खास करके जब आप कोई घड़ी वगैरह, वॉल क्लॉक वगैरह यूज करते हो, उसमें आपको ऐसी ज़रूरत पड़ती है। बट जो Electric Vehicle Batteries है उसकी डिमांड बढ़ती चली जा रही है और साथ ही साथ जो Automotive Batteries वगैरह हैं, Industrial Batteries हैं, इन सारी चीज़ों को इसमें शामिल किया गया है ताकि इससे रिलेटेड जितने भी रूल हैं उसे इम्प्लीमेंट किया जा सके और नेशन को आगे ले जाया जा सके। तो अब बात करते हैं ज़रा कि क्या-क्या की प्रोविजंस इस रूल में बताए गए हैं। देखिए, पहले से जो रूल चले आ रहे थे हमने ऑलरेडी डिस्कस किया कि इसमें कुछ कमियां थीं, उसे दूर करने की बात की जा रही है। तो इसमें एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिसे शॉर्ट में हम EPR कहते हैं, उसे पूरी तरह से डिफाइन किया गया है। इसमें क्या कहा गया है कि अब जो भी मैन्युफैक्चरर हैं, जो भी प्रोड्यूसर हैं बैटरी के, खास करके वो जो इंपोर्ट भी करते हैं, ऐसा नहीं कि आप इंपोर्ट कर रहे हैं तो आप प्रोड्यूसर नहीं हैं, उसमें भी आपको प्रोड्यूसर माना जाएगा और आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज होगी कि जितने भी रिसाइकल Batteries हैं, वेस्ट Batteries हैं, उन्हें रिसाइकल करना, या रिफर्बिश करना और उन्हें यूज करना न्यू बैटरी बनाने में।
नहीं तो क्या होगा कि हम इंपोर्ट ही करते चले जाएंगे, नई नई बैटरीज को, मटेरियल को इंपोर्ट करते चले जाएंगे। तो ये एक नया ईपीआर जो है उसे डिफाइन किया गया और इसमें जो इम्पोर्टर है उन्हें भी इंक्लूड किया गया है। ये पॉइंट हम याद रखेंगे यहाँ पर। और दूसरी बात बताई गई है इसमें जो पोल्यूटर पे प्रिंसिपल बताई गई है कॉन्सेप्ट, इसमें कहा गया है कि जो भी ईपीआर के नॉर्म्स को फुलफिल नहीं करेगा, मीन्स जितने भी टारगेट हैं उन्हें फुलफिल नहीं करता है तो उस पर कुछ कंपनसेशन इम्पोज किए जाएंगे, मीन्स कुछ फाइन वगैरह लगाई जाएगी ताकि आप रूल को अच्छे से फॉलो करें। और थर्ड नंबर पे इसमें बताया गया है कि जितने भी वेस्ट बैटरीज हैं उससे रिलेटेड इंडस्ट्रीज़ को, नए नए इंडस्ट्रीज़ को, नए नए एंटरप्रेन्योरशिप को सेटअप किया जाए ताकि जो नई नई टेक्नोलॉजी वगैरह है वो आ सके इंडिया में और अच्छे से हमारा वेस्ट मैनेजमेंट हो सके। उसके बाद बताई गई है जो भी रिसाइकल मटेरियल है न्यू बैटरीज के लिए उन्हें यूज किया जाए। मीन्स यहाँ पे एक रूल सेटअप कर दिया गया कि कुछ सर्टेन अमाउंट ऑफ जो भी वेस्ट बैटरीज हैं उन्हें जैसे रिसाइकिल किया जाएगा तो उनमें जितने भी सर्टेन अमाउंट ऑफ मटेरियल जो होंगे उन्हें यूज किया जाएगा न्यू बैटरी बनाने में। उसके बिना अगर कोई आप मान लीजिए एक न्यू बैटरी बनाते हैं तो आपकी जो बैटरीज वगैरह हैं उन्हें सर्टिफिकेशन नहीं मिलेगा। आपको means fixed amount of certain amount of कुछ ना कुछ जो वेस्ट बैटरीज हैं उससे जो रिसाइकिल किया गया मटेरियल है उसे यूज करना ही होगा, तभी आपकी बैटरी को सर्टिफिकेशन मिलेगा। उसके बाद बात आती है इसमें की प्रोविजंस में बताया गया है कि जितने भी इंप्लीमेंटेशन रूल वगैरह है उन्हें मॉनिटर किया जाएगा ताकि देखिए जो स्टेट लेवल पे जो भी बैटरी मैन्युफैक्चरर हैं, नेशनल लेवल पे है, उन्हें क्या करना होगा, अपने आप को रजिस्टर करना पड़ेगा और रिपोर्टिंग करनी होगी कि आपने कौन कौन सी बैटरी को कहाँ पे जो वेस्ट मैनेजमेंट से रिलेटेड जो रूल बताए गए हैं उसे आपने यूज किया है या नहीं किया है। उसके लिए आपको ऑडिटिंग करानी होगी और ख़ास करके गवर्नमेंट समय समय पे कमिटीज वगैरह डिस्कस करेगी, कमेटी बनाएगी। कमेटियों का क्या काम होगा कि जो भी इस तरह के रूल हैं उन्हें इम्प्लीमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है वो मॉनिटर करेंगी ताकि आप सरकार की नज़र में बने रहें, ना कि आप जो प्रोविजंस बताए गए हैं, नए रूल बताए गए हैं उन्हें भी आप पूरा जरूर करें। तो अब बात करते हैं जरा कि नए रूल के क्या क्या सिग्निफिकेंस होंगे। प्रोविजंस की तो हमने बात कर ली, जरा आप सिग्निफिकेंस की बात करते हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस क्या बताया गया है इसमें, इसमें कहा गया है कि जो sustainable management of battery waste है उन्हें अच्छा होगा। पहले से क्या होगा, बैटरी के लिए वेस्ट मैनेजमेंट के लिए कोई ज़्यादा बड़ा रूल नहीं था, तो वो सस्टेनेबल यूज होगा। और ये जो पुश करेगा, ये पुश करेगा हमारे जो इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो कॉन्सेप्ट है उसे ज़्यादा पुश करने वाला है, ताकि इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए जितने भी हमें बैटरीज की ज़रूरत हो हमें उन्हें इंपोर्ट ना करना पड़े, अधिक से अधिक हमें टेक्नोलॉजी को मतलब बाहर से ना मंगाना पड़े, मतलब इंपोर्ट बर्डन वगैरह हमारा बच जाए। साथ ही साथ इससे क्या होगा, नई नई टेक्नोलॉजी को हम नए नए और ईजाद करेंगे और इससे इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा तो नई नई टेक्नोलॉजी आएगी, तो नए नए एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्ट होंगे, तो क्या होगा ओवरऑल तरीके से एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा। मीन्स जो अनएम्प्लॉयमेंट की मार झेल रहे हैं यहाँ पर एक नया जनरेशन होगा एम्प्लॉयमेंट के लिए। ये दूसरा सिग्निफिकेंस बताया गया है। और साथ ही साथ थर्ड नंबर की जो बात हम करें, इसमें कहा गया है कि जो डिपेंडेंसी है न्यू मटेरियल की, अभी क्या होता है हमें जितने भी बैटरी वगैरह बनाती होती है उसके लिए हम अधिक से अधिक चीज़ों को क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट बर्डन हमारा होता है। तो ये मटेरियल की डिपेंडेंसी कम होगी यहाँ पर न्यू मटेरियल की। तो होप आपको ये सारी बातें समझ में आई होंगी। Thanks for watching.